नमस्कार दोस्तों, आज हम हिस्ट्री में बौद्ध धर्म पढ़ेंगे। हम पहले इस टॉपिक के सभी पॉइंट्स डीपली पढ़ेंगे, फिर प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करेंगे। तो वीडियो स्किप किए बिना पूरा लास्ट तक ध्यान से देखें। ऐसी ही वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए, जिससे हमारी अपलोड होने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो हम शुरू करते हैं अपना टॉपिक बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म में हम पढ़ेंगे गौतम बुद्ध के बारे में। तो गौतम बुद्ध को कहा जाता है लाइट ऑफ एशिया। अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि लाइट ऑफ एशिया किसको कहते हैं, तो आपका आंसर होगा गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध को एशिया का प्रकाश, लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध का जन्म पाँच ईसा पूर्व कपिल वस्तु के समीप लुम्बिनी वन में हुआ था। उनके पिता शुद्धोदन कपिल वस्तु के शाक्यगण के प्रधान थे तथा माता माया देवी कोली गणराज्य की कन्या थीं। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। इनकी माता की मृत्यु इनके जन्म के सातवें दिन हो गई थी। इनका लालन पालन इनकी सौतेली माँ प्रजापति गौतमी ने किया था। गौतम बुद्ध का विवाह 16 वर्ष की आयु में यशोधरा के साथ हुआ। बुद्ध को सारथी चन्ना के साथ रथ पर सैर करते हुए चार घटनाओं ने संन्यास की ओर प्रवृत्त किया। महात्मा बुद्ध जब अपने सारथी चन्ना के साथ भ्रमण के लिए निकले हुए थे तो उन्हें ऐसी चार घटनाएं दिखीं जिनको देखकर उनका मन व्यथित हो गया और उनको सांसारिक दुखों के बारे में पता चला और तत्पश्चात उन्होंने संन्यास लिया था। तो ऐसी कौन सी चार घटनाएं थीं जिन्होंने महात्मा बुद्ध के जो मन को व्यथित कर दिया? सबसे पहले थी बुढ़ापा, उन्होंने एक बूढ़े व्यक्ति को देखा था। फिर रोग, उन्होंने एक रोगी व्यक्ति को देखा था। नंबर तीन मृत्यु, फिर उन्होंने अपने भ्रमण के दौरान एक मृत व्यक्ति को देखा था। नंबर चार एक सन्यासी, फिर उन्होंने आगे बढ़कर एक सन्यासी को भी देखा। तो बुढ़ापा, रोग, मृत्यु, सन्यासी, इन चारों दुखों को देखकर उनका मन व्यथित हो उठा था। सांसारिक दुखों से व्यथित होकर सिद्धार्थ ने 29 वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया, जिसे महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। ये आपके एग्जाम से पूछा जाता है कि गृह त्याग के जो घटना है उनको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं महाभिनिष्क्रमण। गृह त्याग के बाद सिद्धार्थ ने वैशाली के आलार कलाम से सांख्य दर्शन की शिक्षा ग्रहण की। तो सिद्धार्थ ने सांख्य दर्शन की शिक्षा किससे ग्रहण की? अलार कलाम से।
उरुवेला में सिद्धार्थ को पांच साधक मिले थे, उनके नाम क्या हैं? देखिए, उरुवेला नामक जगह पर उनको पांच साधक मिले जो थे कौंडिन्य, वप्पा, भादिया, महानामा, अस्सागी। ये पांच साधक थे। छह वर्ष की कठिन तपस्या के बाद पैंतीस वर्ष की आयु में वैशाख की पूर्णिमा को रात में निरंजना फल्गु नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त हुआ। तो वैशाख की पूर्णिमा की रात थी और वो निरंजना फल्गु नदी के किनारे पीपल वृक्ष के नीचे उनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। जो वैशाख की पूर्णिमा होती है, बौद्ध धर्म में इसका बहुत बड़ा महत्व होता है, क्योंकि वैशाख की पूर्णिमा की रात को सिद्धार्थ को ज्ञान प्राप्त हुआ था। ज्ञान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ बुद्ध के नाम से जाने गए तथा वह स्थान बोध गया कहलाया। बुद्ध ने प्रथम उपदेश सारनाथ ऋषिपत्तनम में दिया। एग्जाम में पूछा जाता है बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश किस स्थान पर दिया, तो उत्तर हो जाएगा सारनाथ ऋषिपत्तनम। बुद्ध ने अपने उपदेश पाली भाषा में दिए। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए। ये भी एक क्वेश्चन बनता है कि बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश किस स्थान पर दिए, तो आपका आंसर हो जाएगा श्रावस्ती। बौद्ध संघ में प्रवेश पाने वाली पहली महिला थी प्रजापति गौतमी। इनके प्रमुख अनुयायी शासक थे बिंबिसार, प्रसेनजित, उदयन। बुद्ध के वर्षा काल के निवास स्थान वेलुवन का निर्माण बिंबिसार ने करवाया था तथा जेतवन का निर्माण जेत राजकुमार ने करवाया था। जो वेलुवन और जेतवन है ये बुद्ध के वर्षा काल के निवास स्थान के नाम है। वेलुवन का निर्माण बिंबिसार ने करवाया तथा जेतवन का निर्माण जेत राजकुमार ने करवाया। बुद्ध की मृत्यु 80 वर्ष की आयु में शिष्य चुक द्वारा सूकर मांस खिलाए जाने के बाद हो गई। जब गौतम बुद्ध की आयु 80 वर्ष की थी तब उनके शिष्य थे चुक। उन्होंने उनको सूकर मांस यानी सुअर का मांस खिला दिया था, जिससे गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई थी। मृत्यु के बाद बुद्ध के शरीर के अवशेषों को आठ भागों में बांटकर उन पर आठ स्तूपों का निर्माण कराया गया। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं बुद्ध, धम्म और संघ। ये तीनों बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कहलाते हैं। सांसारिक दुखों से बचने के लिए बुद्ध ने आठ अष्टांगिक मार्ग बताए। कौन कौन से आठ हैं? अष्टांगिक मार्ग: सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। ये आठों क्या कहलाते हैं? अष्टांगिक मार्ग। ये सब सांसारिक दुखों से बचने के उपाय हैं।
बौद्ध धर्म के त्रिपिटक, ये जो त्रिपिटक हैं ये बौद्ध धर्म के ग्रंथ हैं। इनकी संख्या तीन है, इसलिए इनको त्रिपिटक कहा जाता है। कौन कौन से हैं? विनय पिटक, सुत पिटक, अभिधम्म पिटक। ये तीनों ही बौद्ध धर्म के ग्रंथ हैं। सुत पिटक को बौद्ध धर्म का एनसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। अगर आपसे एग्जाम में पूछे बौद्ध धर्म का एनसाइक्लोपीडिया क्या होता है तो आंसर हो जाएगा सुत पिटक। अनीश्वरवाद के संबंध में बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म में समानता है। तो बौद्ध धर्म और जैन धर्म में समानता किस विषय में है? अनीश्वरवाद। सर्वाधिक बुद्ध मूर्तियां गांधार शैली में निर्मित हैं, लेकिन बुद्ध की पहली मूर्ति मथुरा शैली में निर्मित थी। रुम्मिनदेई स्तंभ लेख से बुद्ध के जन्म स्थान का संकेत मिलता है। बुद्ध के जन्म स्थान का संकेत किस स्तंभ लेख से मिलता है? रुम्मिनदेई स्तंभ लेख। बौद्धों के प्रस्ताव पाठ को अनुसावन कहते हैं और बौद्ध संघ में प्रत्यक्ष मतदान को विवतक कहते हैं और बौद्ध संघ में गुप्त मतदान को गुल्हक कहते हैं। यदि आपसे पूछे बौद्ध संघ में प्रत्यक्ष मतदान क्या कहलाता है तो आंसर हो जाएगा विवतक, परंतु अगर पूछ ले गुप्त मतदान तो आंसर होगा गुल्हक। बौद्ध संघ में प्रविष्टि होने को उपसंपदा कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, बौद्ध धर्म प्रचारक सन्यासी अनुयायी भिक्षुक कहलाते थे। आपने बौद्ध धर्म से संबंधित एक शब्द सुना होगा बहुत ज्यादा, भिक्षुक। तो भिक्षुक का मतलब होता है बौद्ध धर्म के ऐसे प्रचारक या ऐसे अनुयायी जो सन्यासी होते हैं, उन्हें भिक्षुक कहते हैं। वहीं दूसरी ओर जो गृहस्थ जीवन जीने वाले होते हैं उनको कहा जाता है उपासक। तो भिक्षुक में और उपासक में क्या अंतर है? भिक्षुक बौद्ध धर्म के ऐसे प्रचारक होते हैं जो सन्यासी होते हैं और उपासक बौद्ध धर्म के ऐसे प्रचारक हैं जो गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हैं। अब हम पढ़ेंगे महात्मा बुद्ध से संबंधित प्रतीक, घटना और प्रतीक। उनके जन्म का प्रतीक है कमल एवं सांड। उनके गृह त्याग का प्रतीक है घोड़ा। ज्ञान का प्रतीक है पीपल का बोधि वृक्ष। निर्वाण का प्रतीक है पद चिन्ह, यानी उनके पैरों के चिन्ह। मृत्यु के प्रतीक हैं स्तूप। अब हम पढ़ेंगे बुद्ध के जीवन की घटनाएं, उनको मतलब हम क्या कहते हैं।
गृह त्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। गृह त्याग की घटना महाभिनिष्क्रमण। ज्ञान प्राप्त होने की घटना बुद्ध। प्रथम उपदेश देने की घटना धर्मचक्र प्रवर्तन। उन्होंने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ ऋषिपत्तनम में। आपको पीछे पढ़ा कर आए हैं। निर्वाण, बुद्ध की मृत्यु, इसको कहते हैं महापरिनिर्वाण। एक बार फिर से देखते हैं। गृह त्याग की घटना महाभिनिष्क्रमण, ज्ञान प्राप्त होने की घटना बुद्ध, प्रथम उपदेश देने की घटना धर्म चक्र प्रवर्तन, निर्वाण बुद्ध की मृत्यु महापरिनिर्वाण। अब हम पढ़ेंगे बौद्ध महासभाएं। बौद्ध धर्म में चार महासभाएं हुई थीं। प्रथम महासभा ये हुई थी राजगृह में। इसके अध्यक्ष थे महाकश्यप। किसके शासनकाल में हुई थी? अजातशत्रु के शासनकाल में। कार्य विशेषता मतलब पहली महासभा में क्या कार्य हुआ था? सूत्र पिटक तथा विनय पिटक का संग्रहण। ये सूत्र पिटक और विनय पिटक ये दोनों ही बौद्ध धर्म के ग्रंथ हैं। तो पहली महासभा में अध्यक्ष थे महाकश्यप, शासनकाल था अजातशत्रु का, स्थान था राजगृह और कार्य क्या हुआ था? सूत्र पिटक तथा विनय पिटक का संग्रहण। अब हम देखेंगे द्वितीय बौद्ध महासभा। ये हुई थी वैशाली में। इसके अध्यक्ष थे सबकामी। किसका शासनकाल था? कालाशोक का। और कौन सा कार्य हुआ था? बौद्ध संघ स्थविर तथा महासंघिक में बटा। जो बौद्ध संघ था उसमें बंटवारा हो गया था किसमें? स्थविर में और महासंघिक में। फिर तृतीय यानी तीसरी बौद्ध महासभा ये हुई थी दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में। स्थान पाटलिपुत्र। अध्यक्ष थे मोगलीपुत्र तिस्स। किसका शासनकाल था? मौर्य शासक अशोक का। और क्या कार्य हुआ था? अभिधम्म पिटक को संकलित कर कथावत्थु को जोड़ा गया। अभिधम्म पिटक जो है ये क्या है? बौद्ध ग्रंथ है। इसको संकलित किया गया तथा उसमें कथावत्थु को जोड़ा गया। फिर आती है चतुर्थ महासभा यानी चौथी महासभा। कब हुई थी? प्रथम ईस्वी में। स्थान कौन सा था? कुंडलवन कश्मीर। अध्यक्ष कौन थे? अध्यक्ष थे वसुमित्र, उपाध्यक्ष थे अवश्य घोष। किसके शासनकाल में हुई थी? कनिष्क के शासनकाल में। क्या कार्य हुआ था इस सभा में? विभाषा शास्त्र का संकलन एवं बौद्ध धर्म महायान तथा हीनयान में बटा। तो बौद्ध धर्म का जो बंटवारा हुआ था महायान और हीनयान में, वो कब हुआ था? चौथी महासभा में।
अब हम पढ़ेंगे बौद्ध स्तूप के बारे में। आपको हम पीछे बता कर आए हैं कि जब महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई थी तो उनके अस्थि अवशेषों को आठ भागों में बांटा गया था और उन आठ भागों पर उनके स्तूप बनाए गए थे। बुद्ध के अस्थि अवशेषों पर आठ स्तूपों का निर्माण मगध शासक अजातशत्रु ने करवाया। तो उनके आठ स्तूपों पर निर्माण किसने करवाया? अजातशत्रु ने। मौर्य शासक अशोक द्वारा चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण कराया गया। तो महात्मा बुद्ध के चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण किसने करवाया? मौर्य शासक अशोक ने। सर्वाधिक प्राचीन स्तूप मध्य प्रदेश के सतना जिले में स्थित भरहुत का स्तूप है। तो बौद्ध धर्म से संबंधित सबसे प्राचीन स्तूप कौन सा है? भरहुत का स्तूप। यह कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश के सतना जिले में। मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित कांची स्तूप सबसे विशाल स्तूप है, जिसका निर्माण मौर्य शासक अशोक ने करवाया। तो सबसे विशाल स्तूप कौन सा है? यह है हमारा रायसेन जिले में स्थित सांची स्तूप। गुप्त शासकों द्वारा निर्मित धमेक स्तूप को सारनाथ स्तूप के नाम से भी जाना जाता है। अब हम पढ़ेंगे बौद्ध धर्म के संप्रदाय। तो हम पढ़ेंगे तीन संप्रदाय, महायान, हीनयान, वज्रयान। सबसे पहले देखते हैं महायान। तो महायान जो संप्रदाय है इसके संस्थापक हैं नागार्जुन। महायान संप्रदाय के संस्थापक थे नागार्जुन। महायानी नवीन विचारों के प्रचारक थे। इनका मानना था कि बौद्ध धर्म के प्राचीन स्वरूप में समय अनुसार परिवर्तन आवश्यक है। तो जो महायान संप्रदाय के लोग थे वो इम्प्रूवमेंट में यानी बदलाव में भरोसा करते थे। वो यह चाहते थे कि जो बौद्ध धर्म के पुराने विचार हैं उसमें कुछ बदलाव आए। महायान का शाब्दिक अर्थ है उत्कृष्ट मार्ग। अगला पॉइंट है, महायान संप्रदाय का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है प्रज्ञापारमिता सूत्र। तो महायान संप्रदाय का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ कौन सा है? प्रज्ञापारमिता सूत्र। महायान संप्रदाय के ग्रंथ संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। महायानी बुद्ध को ईश्वर का अवतार मानते थे एवं मूर्ति पूजा के समर्थक थे। महायान संप्रदाय तिब्बत, चीन, कोरिया, मंगोलिया और जापान में है। महायान शून्यवाद एवं विज्ञानवाद में विभाजित हुआ। फिर थोड़े समय बाद महायान संप्रदाय भी दो संप्रदायों में विभाजित हो गया था, शून्यवाद में और विज्ञानवाद में।
अब हम पढ़ेंगे हीनयान संप्रदाय। हीनयान का शाब्दिक अर्थ है निम्न मार्ग। हीनयान संप्रदाय के लोग परिवर्तन के विरोधी थे। ये बौद्ध धर्म के प्राचीन दर्शनों को ज्यों का त्यों बनाए रखना चाहते थे। अभी हम पीछे पढ़कर आए हैं कि जो महायान संप्रदाय के लोग थे वो क्या चाहते थे, बदलाव हो पुराने विचारों में, परंतु इसके विपरीत हीनयान संप्रदाय के लोग चाहते थे कि जो प्राचीन दर्शन है वो ज्यों का त्यों बने रहें। इनके सभी ग्रंथ पाली भाषा में लिखे गए हैं। हीनयान संप्रदाय के ग्रंथ पाली भाषा में लिखे गए हैं। वहीं इसके विपरीत महायान संप्रदाय के सभी ग्रंथ संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। हीनयानी बुद्ध की पूजा भगवान के रूप में ना कर बुद्ध को एक महापुरुष मानते थे। जो हीनयानी थे ये बुद्ध की पूजा भगवान के रूप में ना करके उनको एक महापुरुष मानते थे। वहीं इसके विपरीत महायान संप्रदाय के लोग गौतम बुद्ध को ईश्वर का अवतार मानते थे और उनकी मूर्ति पूजा करते थे। हीनयान की साधना अत्यंत कठोर थी तथा वे भिक्षु जीवन के हिमायती थे। जो हीनयान संप्रदाय के लोग हैं ये लोग मुख्यतः क्या होते थे, भिक्षु होते थे, भिक्षु जीवन व्यतीत करते थे और इनकी साधना अत्यंत कठोर होती थी। हीनयान संप्रदाय श्रीलंका, बर्मा, जावा आदि देशों में फैला हुआ है। तो हमने यहाँ पर क्या अंतर पढ़ा? जो महायान संप्रदाय है उसका शाब्दिक अर्थ होता है उत्कृष्ट मार्ग और हीनयान संप्रदाय का शाब्दिक अर्थ है निम्न मार्ग। जो महायान संप्रदाय के लोग थे वो पुराने विचारों और दर्शनों में परिवर्तन चाहते थे। वहीं इसके विपरीत हीनयान संप्रदाय के लोग जो पुराने दर्शन थे, जो पुराने विचार थे, उनको ज्यों का त्यों बनाए रखा चाहते थे। महायान संप्रदाय के लोग बुद्ध की पूजा देवता मानकर, ईश्वर का अवतार मानकर करते थे और वे मूर्ति पूजा भी किया करते थे। वहीं इसके विपरीत हीनयानी लोग महात्मा बुद्ध को महज एक महापुरुष मानते थे। अब हम पढ़ेंगे तीसरा संप्रदाय वज्रयान। जो वज्रयान संप्रदाय है यह तंत्र मंत्र से संबंधित संप्रदाय था। मतलब इस संप्रदाय में कुरीतियां देखने को मिलती हैं। यह संप्रदाय बौद्ध धर्म के पतन का कारक बना। जब इस संप्रदाय में तंत्र मंत्र जैसी चीजें होंगी तो बिल्कुल जरूरी बात है वो बौद्ध धर्म का पतन करवा देगी। अब हम पढ़ेंगे प्रमुख संप्रदाय व प्रवर्तक। सबसे पहले देखेंगे आजीवक संप्रदाय और भाग्यवादी संप्रदाय। इनके जो प्रवर्तक हैं वो हैं मक्खली गोशाल। आजीवक संप्रदाय मक्खली गोशाल, भाग्यवादी संप्रदाय मक्खली गोशाल। नेक्स्ट है घोर अक्रियावादी, इसके प्रवर्तक हैं पूरण कश्यप। नेक्स्ट उच्छेदवादी, इसके प्रवर्तक हैं अजित केश कंबलिन। नेक्स्ट नित्यवादी, इसके प्रवर्तक हैं पकुद कच्चायन। अनिश्चयवादी संप्रदाय, इसके प्रवर्तक हैं संचय वेलदुपुत्त।
अब हम देखेंगे अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर वन, सुमेलित कीजिए। प्रथम बौद्ध संगीति, हमें बौद्ध संगीति को और उसके अध्यक्ष को मिलान करना है। तो प्रथम बौद्ध संगीति में अध्यक्ष कौन थे? इसमें थे महाकश्यप। तो ए का मिलान चार से हो जाना चाहिए, ए का मिलान चार से होगा। द्वितीय बौद्ध संगीति, दूसरी बौद्ध संगीति में कौन अध्यक्ष थे? महाकश्यप के बाद आते हैं सबकामी। तो द्वितीय बौद्ध संगीति में थे सबकामी। फिर आती है तृतीय बौद्ध संगीति, इसमें कौन थे? इसमें थे मोगालीपुत तिस्स। तो तृतीय बौद्ध संगीति के हो गए मोगालीपुत तिस्स। फिर चतुर्थ बौद्ध संगीति के हो गए वसुमित्र, तो इसके हो जाएंगे वसुमित्र। तो ए का क्या हो गया? ए का हो गया फोर, बी का थ्री, सी का टू, डी का वन। ए का फोर, बी का थ्री, सी का टू, डी का one. Question number two, Gautam Buddha किस कुल के थे? ऑप्शन ए ज्ञात्रक कुल, ऑप्शन बी शाक्य कुल, ऑप्शन सी मल्ल कुल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी शाक्य कुल। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्राचीन भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्यमान था? फर्स्ट पॉइंट, तप और भोग की अति का परिहार। सेकेंड पॉइंट, वेद प्रामाण्य के प्रति अनास्था। थर्ड पॉइंट, कर्मकांडों की फलवत्ता का निषेध। तो इसमें जो कहा गया है फर्स्ट पॉइंट तप और भोग की अति का परिहार, ये गलत है। सेकेंड पॉइंट जो कह रहा है वेद प्रामाण्य के प्रति अनास्था, ये सही है। जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों में ही वेद प्रामाण्य के प्रति अनास्था थी। और थर्ड पॉइंट कर्मकांडों की फलवत्ता का निषेध, ये भी करेक्ट है। तो फर्स्ट पॉइंट गलत कह रखा है, सेकेंड और थर्ड हमारा सही है। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। टू और थ्री ये दोनों पॉइंट सही हैं। सेकेंड पॉइंट और थर्ड पॉइंट जो कह रहा है, इन दोनों मामलों में बौद्ध धर्म और जैन धर्म में समानता है। आपका ये क्वेश्चन I A S 2012 में पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर फोर, प्राचीन भारत के बौद्ध मठों में पवरन नामक समारोह आयोजित किया जाता था, जो ऑप्शन ए संघ परिनायक और धर्म व विनय विषयों पर एक एक वक्ता को चुनने का अवसर होता था। ऑप्शन बी वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों की स्वीकारोक्ति का अवसर होता था।
ऑप्शन सी, किसी नए व्यक्ति को बौद्ध संघ में प्रवेश देने का समारोह था जिसमें उसका सिर मुंडवा दिया जाता था और पीले वस्त्र दिए जाते थे। ऑप्शन डी, आषाढ़ की पूर्णिमा के अगले दिन बौद्ध भिक्षुओं के एकत्र होने का अवसर होता था जब वे वर्षा ऋतु के आगामी चार महीनों के लिए निश्चित आवास सुनते थे। तो इसका करेक्ट आंसर बताइए क्या होगा। ये क्वेश्चन आपका यूपी पीसीएस 2002 में पूछा गया है। तो प्राचीन भारत में जो बौद्ध मठ होते थे उसमें पवरन नामक समारोह होता था। तो पवरन समारोह में क्या होता था, वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों की स्वीकारोक्ति का अवसर होता था। मतलब वर्षा ऋतु के दौरान जब भी मठों में प्रवास करते थे भिक्षु, उनके द्वारा जो अपराध हो जाता था तो वे भिक्षु अपनी अपराध को स्वीकार करते थे, इसको कहते थे पवरन। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, बौद्ध संगीतियों का आयोजन किया गया। ऑप्शन ए, माध्यमिक मार्ग के प्रवचन के लिए। ऑप्शन बी, बुद्ध की शिक्षाओं के समाकलन तथा विवादों के निपटारे के लिए। ऑप्शन सी, बाहरी देशों में धार्मिक मिशन या अभियान के संप्रेषण के लिए। ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि बौद्ध संगीतियों का आयोजन क्यों किया गया था, बौद्ध संगीतियों के आयोजन का उद्देश्य क्या था। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बुद्ध की शिक्षाओं के समाकलन तथा विवादों के निपटारे के लिए बौद्ध संगीतियों का आयोजन किया जाता था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से कौन से कारक बौद्ध धर्म के पतन में सहायक थे? बौद्ध धर्म का पुनर्गठन, पॉइंट टू, जैन धर्म का उदय, पॉइंट थ्री, विदेशी आक्रमण, पॉइंट फोर, राजकीय संरक्षण की समाप्ति, पॉइंट फाइव, बौद्ध संघों की असमर्थता। कौन से कारक बौद्ध धर्म के पतन के कारक थे? तो देखिए, बौद्ध धर्म के पतन के जो कारण हैं वो कौन-कौन से थे। एक तो था बौद्ध धर्म का पुनर्गठन, जो तरह-तरह के उसमें संप्रदाय बने थे, एक तो पतन का कारक वो था। और क्या था, विदेशी आक्रमण भी थे। विदेशी आक्रमण के चलते जो बौद्ध धर्म का से संबंधित थे जितने भी मठ हमारे, उन पर आक्रमण होने लगे। पॉइंट फोर, राजकीय संरक्षण की समाप्ति होने लगी, मतलब बौद्ध धर्म को राजा महाराजा लोग संरक्षण देने में पीछे हटने लगे। पॉइंट फाइव, बौद्ध संघों की असमर्थता, बौद्ध संघ जो थे वो असमर्थ हो गए थे। तो कौन कौन से पॉइंट हमारे सही हैं? Point one, point three, point four और पॉइंट फाइव। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। वन, थ्री, फोर और फाइव, ये जितने पॉइंट हैं ये सभी बौद्ध धर्म में पतन के कारक थे।
क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा बुद्ध के जीवन से संबंधित नहीं है? First Kanthaka, second Alara Kalam, Channa, Gosal, Maskari Putra. ये क्वेश्चन आपका सी डी एस 2013 में पूछा गया है। कौन सा बुद्ध के जीवन से संबंधित नहीं था? तो देखिए, कंथक संबंधित था, अलार कलाम जिनसे सांख्य दर्शन की शिक्षा ग्रहण की थी, चन्ना उनका सार्थिक था, पर जो गोसाल मस्करी पुत्र है ये संबंधित नहीं था। तो एलिमिनेशन टेक्निक से हमने इसका आंसर निकाला। तो फोर्थ पॉइंट गलत है, ये संबंधित नहीं था। तो कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन बी, केवल फोर। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से कौन बौद्ध धर्म का एक महायानवादी संप्रदाय नहीं है? महायान संप्रदाय भी कई संप्रदायों में विभक्त हो गया था, तो कौन सा महायान संप्रदाय नहीं है? Option A Madhyamika, option B Yogacara, option C विज्ञानवाद, ऑप्शन डी स्थविरवाद। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी स्थविरवाद। स्थविरवाद का महायानवादी संप्रदाय से कोई संपर्क नहीं है। क्वेश्चन नंबर नाइन, बुद्ध के जीवन की घटनाओं और उनसे संबद्ध स्थलों को सुमेलित करें। जन्म स्थान, तो जन्म स्थान उनका कौन सा है? लुम्बिनी है। ज्ञान की प्राप्ति बोध गया। प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ ऋषिपत्तनम में। निर्वाण की प्राप्ति कहाँ हुई थी? कुशीनगर में। तो ये एकदम आमने सामने हो गया। तो हमारा जो कूट बनेगा क्या बनेगा? ए का वन, बी का टू, सी का थ्री, डी का four. A one, B two, C three, D four. Question number ten, सुमेलित कीजिए। प्रतीक को बुद्ध के जीवन की महत्वपूर्ण घटनाओं से सुमेलित करना है। तो देखिए, एक तरफ प्रतीक दे रखा है, एक तरफ घटनाएं दे रखी हैं। तो हाथी का संबंध किससे है? बुद्ध के जन्म से। और वृक्ष का संबंध किससे है? वृक्ष का संबंध है अभिबोध से। अभिबोध का मतलब है ज्ञान प्राप्ति, तो ज्ञान प्राप्ति का संबंध है वृक्ष के प्रतीक से। फिर है रिक्त राज सिंहासन, तो ये किसका प्रतीक है? राजत्व का निरूपण। और घोड़ा, घोड़ा का संबंध किससे है? सांसारिक सुखों का त्याग। तो हमारा क्या हो गया? ए का टू, बी का थ्री, सी का फोर, डी का वन। तो हमारा किस ऑप्शन में दे रखा है? ये दे रखा है ऑप्शन डी में। तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपका सी डी एस 2006 में पूछा गया है।
तो दोस्तों, हमारा टॉपिक बौद्ध धर्म कंप्लीट हो गया। अब आप किसी भी एग्जाम में बैठ जाइए, आपका इस टॉपिक से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर जो बेल आइकन है उसको ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए और हमारी वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।